नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का competition Community में। मैं हूं आनंद कुमार और कल G-20 कंट्रीज़ का एक वर्चुअल मीटिंग ऑर्गेनाइज किया गया। मकसद था कि कोरोना वायरस से किस प्रकार से लड़ा जाए और जो अर्थव्यवस्था की हालात होने वाली है उससे कैसे निपटा जाए। इस बैठक की जो महत्वपूर्ण बातें हैं उस पर हम लोग चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले जो वर्तमान समय में यहाँ पर जो स्थिति है कोरोना वायरस की, अगर उस पर मैं बातें करूँ तो पूरी दुनिया में लगभग साढ़े पाँच लाख पॉजिटिव केसेस मिल चुके हैं। इसके अलावा लगभग पच्चीस हज़ार लोगों की मौत भी हो चुकी है और लगभग एक लाख अट्ठाईस हज़ार से ज़्यादा लोग इससे बाहर भी निकल चुके हैं। इसके अलावा अगर सिर्फ मैं इंडिया की बात करूं तो लगभग 800 पॉजिटिव केसेस मिल चुके हैं, लगभग 20 लोगों की डेथ हो चुकी है और लगभग 70 से ज़्यादा लोग रिकवरी भी कर चुके हैं। सिर्फ छत्तीसगढ़ की अगर स्थिति की बात करें तो अभी तक सिर्फ छः पॉजिटिव केसेस मिले हैं। एक अच्छी बात है और अच्छी बात यह भी है कि अभी तक छत्तीसगढ़ में किसी की इससे जान नहीं गई है। हम लोग बात कर रहे थे यहाँ पर कि G-20 कंट्रीज़ की जो किस प्रकार से कल वर्चुअल मीटिंग ऑर्गेनाइज हुई, उसकी मुख्य बातें क्या क्या रही। उससे पहले आप कोरोना वायरस की स्थिति G-20 कंट्रीज़ में किस प्रकार से है उसे समझ लीजिए। तो जो 90% कोरोना वायरस के केसेस हैं वो G-20 कंट्रीज़ में ही हैं और जो मौतें हुई हैं उसमें से 88% मौतें जो हैं वो इन्हीं G-20 कंट्रीज़ में हुआ है। अगर पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था की बात करें तो पूरी दुनिया के जीडीपी का 80% जीडीपी इन G-20 कंट्रीज़ के पास में है और पूरी दुनिया की जनसंख्या का जो 60% जनसंख्या है वो G-20 कंट्रीज़ के पास ही है। तो इस बात से आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि इस कोरोना वायरस से निपटने के लिए और आने वाले समय में जो अर्थव्यवस्था के हालात होने वाले हैं उससे निपटने में G-20 कंट्रीज़ का क्या रोल रहने वाला है। आगे कौन-कौन सी मुख्य बातें हैं जो कि कल की बैठक में रही उस पर चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप घर बैठे अपने समय को बेहतर तरीके से यूटिलाइज करना चाहते हो या आने वाले समय में CGPSC की तैयारी करना चाहते हो या कर रहे हो तो हमारे मोबाइल कोर्स से जुड़ो। घर बैठे 200 से अधिक घंटे के वीडियो लेक्चर्स अवेलेबल हैं, बेहतर तरीके से तैयारी कर सकते हो। इसके अलावा अलग-अलग सब्जेक्ट वाइज भी करना चाहते हो तो भी अवेलेबल है। अधिक जानकारी के लिए कॉन्टैक्ट कर लेना। 25% का डिस्काउंट है, सिर्फ बयालीस सौ की जगह आपको इकतीस सौ पचास में मिल जाएगा। चलिए इसके बाद हम लोग बात करते हैं कि इस बैठक में कौन-कौन सी महत्वपूर्ण बातें कही गई। तो जैसे आप लोगों को पता है कि कोरोना वायरस की समस्या से जो पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था पर जिस प्रकार से प्रभाव पड़ने वाला है या इस कोरोना वायरस से किस प्रकार से निपटा जाए, इसके लिए G-20 कंट्रीज़ द्वारा 5 ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी का एक पैकेज बनाने का फैसला लिया गया है। ये 5 ट्रिलियन डॉलर उतनी ही बड़ी रकम है जितनी रकम का भारत आगामी 5 साल में अर्थव्यवस्था बनना चाहता है। अगर इसके अलावा मैं दूसरे पॉइंट पे बात करूं तो G-20 कंट्रीज़ द्वारा ये बातें कही गई कि जो भी कोरोना वायरस से रिलेटेड जिसके पास में जो डेटा है वो एक दूसरे के साथ में शेयर करे ताकि कोरोना वायरस से निपटने में बहुत मदद मिल सके।
इसके अलावा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा यहाँ पर एक महत्वपूर्ण बातें कहा गया कि ग्लोबलाइजेशन की नई अवधारणा पर विचार करना होगा, सारे कंट्रीज़ को एक साथ मिलकर साथ आना होगा। और इसके अलावा कहा गया कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जैसी जो संस्था है उसको इस वक्त मजबूत करने की बहुत ज़रूरत है। इसके अलावा जो भी मेडिकल सप्लाईज हैं, जो भी रिसर्च हो रहा है, उसको निरंतर जारी रखा जाए और एक दूसरे की सहायता यहाँ पर किया जाए। तो इस तरह से जो कुछ मुख्य बातें थी इस G-20 कंट्रीज़ के बैठक में की गई। इसके अलावा अगर मैं G-20 की बात करूं, आपसे शेयर करूं कि G-20 क्या होता है, तो जैसे आप लोगों को पता है कि विश्व के प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं का एक समूह है जिसकी स्थापना सितंबर 1999 में किया गया था। जैसे कि आप लोगों को पता है कि पहले G7 हुआ करता था, यानी कि पूरी दुनिया का जो पावर था वो सात कंट्री में सीमित सीमित था। लेकिन फिर बाद में G7 कंट्रीज़ को लगा कि अगर दुनिया की अर्थव्यवस्था के साथ में जुड़ना है तो डेवलप्ड कंट्री के साथ में डेवलपिंग कंट्री को भी होना चाहिए। इसलिए सितंबर 1999 में G-20 कंट्रीज़ की स्थापना की गई और इस G-20 कंट्रीज़ में 19 देश शामिल हैं और इसके अलावा यूरोपीय यूनियन भी इसमें शामिल है। और इस G-20 कंट्रीज़ में 2008 से पहले सिर्फ सदस्य देशों के वित्त मंत्री और उस देश के सेंट्रल बैंक के गवर्नर हिस्सा लिया करते थे, लेकिन 2008 के बाद राष्ट्रीय अध्यक्षों की भी मीटिंग होने लगी और अब तो अर्थव्यवस्था के साथ साथ पर्यावरण, आतंकवाद जैसे मुद्दों पर भी चर्चा किया जाता है। तो इसी तरह से G-20 कंट्रीज़ जो है आप लोगों को समझ सकते हो कि इस कोरोना वायरस निपटने में और आगामी जो अर्थव्यवस्था की हालात होने वाली है उससे निपटने में G-20 कंट्रीज़ का किस प्रकार से अहम योगदान हो सकता है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आगे जो भी अपडेट रहेगा या फिर जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन रहेगा उसे आप तक यहीं से पहुंचाने की पूरी कोशिश करूंगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you, thank you very much.
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए competition Community के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।